Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले poco X3 Pro। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ये है, ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है, तो हमने इसकी बैटरी भी चेक करी, बैटरी भी ओके है। तो हमने चेक किया cpu वोल्टेज नहीं बना रहा है, तो हम फटाफट सील ओपन कर लेते हैं और ये टेप लगा देते हैं हीट सिंक। इसके बाद हम रोम उतारने वाले हैं। अभी देख लीजिए एक तरफ से रोम आधी कट चुकी है हमारी, दूसरी तरफ से भी निकल चुकी है। तो हम ऊपर का ग्लू फटाफट क्लीन कर लेते हैं और साइड से आईसी कटिंग कर लेते हैं। उससे होगा ये कि हमारे को आईसी उतारने में बड़ी आसानी जाएंगी। ये हमारा cpu उतर चुका है। अब इसके बाद हमें जगह पूरी प्रॉपर क्लीन कर लेनी है। अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है इस पर आप कांटेक्ट कीजिए या तो फिर व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए। जो भी प्रॉब्लम रहे आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया जाएगा। ठीक है, अभी ये हमारा cpu क्लीन हो चुका है, तो हम इसे फटाफट साफ़ करके इसे रिवॉल्व कर लेंगे। एक बार में आईसी नहीं बनी तो दो बार में बन जाएंगी, दो में नहीं बनी तो तीसरे बार में ओके हो ही जाती है। cpu का नाइस अप साइड है हमारा, तो हम अप साइड रखेंगे और इसे हिट मारेंगे। तो आईसी को धीरे धीरे हिट मारना है, हमारा वाटर गन का नोज़ल जो आईसी से टच नहीं होना चाहिए। तो देख लीजिए cpu बस हमारा बैठने ही वाला है, तो हम इसे हल्का सा शेक करके भी देख लेते हैं। देख लीजिए आईसी हमारी प्रॉपर बैठ चुकी है। तो अभी हम फटाफट रोम आईसी इसको साफ़ करके रिबॉल कर देते हैं। तो देख लीजिए रिबॉल हो चुकी है हमारी, पेस्ट लगा के इसे हिट मार दी है हल्की सी। इसका भी नॉइज़ जहाँ cpu का था वहीं जाएगा अप साइड। तो अभी हमें धीरे धीरे हिट मारना है। इसमें से भी पेस्ट आई थिंक वापस बाहर आ गया है हमारा। तो चलिए बस हमारा cpu बैठ चुका है। अब आ जाती है फ़ोन टेस्टिंग की बारी। तो हम फटाफट बोर्ड को ठंडा कर लिए अभी हमने। अभी हम फटाफट फ़ोन टेस्ट करते हैं। देख लीजिए हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। वीडियो में पहली बार आया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब मिलेंगे आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.